नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. Beti Bachao Beti Padhao के बजाय बेटी पटाओ बेटी भगाओ का नारा ज्यादा चरितार्थ होता हुआ दिखाई दे रहा है। और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि पटाने और भगाने वाला कोई और नहीं बल्कि BJP का ही महामंत्री है। जी हाँ, इस महामंत्री ने कितना महान काम कर दिखाया है और इसके बावजूद गोदी मीडिया ने बचाव किया है BJP का, हम आपको बताते हैं। खबर देखिएगा जी उत्तर प्रदेश उत्तराखंड की। इसमें लिखा हुआ है हरदोई सपा नेता की बेटी को लेकर फरार हुआ BJP नगर महामंत्री, दो बच्चों का बाप है आरोपी, पार्टी ने निकाला। तो जो नेता आपको दिखाई दे रहे हैं तस्वीर में, ये भाजपा नगर महामंत्री आशीष शुक्ला उर्फ राजू शुक्ला है। आप तस्वीर में देख सकते हैं इनकी उम्र सैतालीस साल की है, हरदोई से महामंत्री हैं और नेताजी पर आरोप है कि ये सपा नेता की बेटी जो कि 26 साल की है उसको लेकर फरार हो चुके हैं। बता दें कि नेताजी की शादी हो चुकी है, 21 साल का बेटा है, 9 साल की बेटी है। इसके बावजूद ये 26 साल की लड़की को लेकर, जो कि समाजवादी पार्टी के नेता की बेटी है, उसको लेकर फरार है। अब आप देखिएगा कितना संस्कारी पार्टी और कितना बड़ा खेल है। खबर देखिएगा, इसमें अंदर लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश के हरदोई में भारतीय जनता पार्टी के नगर महामंत्री पर समाजवादी पार्टी के नेता की बेटी को बहला फुसला कर भगा ले जाने का आरोप है। सपा नेता ने पुलिस से मामले की शिकायत की है। शिकायत के आधार पर BJP नेता के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पुलिस दोनों की खोजबीन में जुटी हुई है। BJP नेता के इस कृत्य से पार्टी की जहां किरकिरी हो रही है, वहीं भाजपा ने नगर महामंत्री को पार्टी से निकाले जाने और प्रकरण में कड़ी कार्रवाई कराने की बात कही है। तो ये बात कही है ना कही है, इसकी पोल पट्टी खोलेंगे, लेकिन पहले आप मामला समझिए। आगे इसमें लिखा है, वहीं इस मामले को लेकर समाजवादी पार्टी ने सोशल मीडिया पर BJP सरकार पर तगड़ा हमला बोला है। तो ये मामला है, आप समझ सकते हैं कि 47 साल का एक शख्स है जो कि BJP का महामंत्री है, नाम है आशीष शुक्ला, 26 साल की लड़की को लेकर फरार हो चुका है। दोनों पर केस दर्ज हुआ है, छानबीन की छानबीन की जा रही है और दोनों की खोज की जा रही है। देखिएगा ये जब मामला तक कब तक खुला है, जब समाजवादी पार्टी के नेता ने जाकर रोते बिलखते हुए पुलिस वालों से शिकायत की है कि उसकी 26 साल की बेटी गायब है और उसे लेकर भागने वाला कोई और नहीं, BJP का ही महामंत्री है। सुनिएगा, इसमें लिखा है क्या है पूरा मामला, सपा नेता की ओर से पुलिस से की गई शिकायत के मुताबिक उनके पड़ोस में सैतालीस वर्षीय भाजपा नगर महामंत्री आशीष आशीष शुक्ला उर्फ राजू शुक्ला रहता है। तेरह जनवरी को आशीष ने उनकी 26 वर्षीय बेटी को शादी का झांसा दिया और लेकर फरार हो गया। BJP नेता आशीष दो बच्चों का पिता है। सब वहीं सपा नेता की शिकायत के आधार पर पुलिस ने आरोपी BJP नेता के खिलाफ युवती को बहला फुसला कर भगा ले जाने का मुकदमा दर्ज कर लिया है। अब पुलिस फरार BJP नेता जो आशीष शुक्ला है उसकी जांच कर रही है और सपा नेता की बेटी की भी तलाश में जुटी हुई है। तो आप देख सकते हैं ये मामला तब से निकलकर सामने आया है उत्तर प्रदेश के हरदोई से, तब से भारतीय जनता पार्टी की भयंकर किरकिरी करवा रहा है। जैसा कि आप जानते हैं कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को लेकर इन लोगों ने कितना ज्यादा विज्ञापन पर करोड़ों रुपए खर्च कर दिए। हमेशा महिला सशक्तिकरण की बातें करते हैं, बेटियों की सम्मान की बातें करते हैं, लेकिन इस तरह की जो खबरें निकल के सामने आती है वो भी BJP नेताओं से जुड़ी हुई, BJP महामंत्रियों से जुड़ी हुई, तो कितनी फजीहत की बात है आप समझ सकते हैं। बता दें कि समाजवादी पार्टी ने भी इस पर हमला बोला। इसमें लिखा है कि सपा ने BJP को घेरा है। समाजवादी पार्टी इस मामले में बेटियों की सुरक्षा को लेकर भारतीय जनता पार्टी पर हमलावर है और नगर महामंत्री के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग कर रही है। इस मामले में सपा कार्यकर्ताओं ने सोशल मीडिया पर पोस्ट की है, जिसके जरिए BJP पर हमला किया गया है और कहा गया है, सपा कार्यकर्ताओं की तरफ से जो पोस्ट की गई उसमें लिखा हुआ है कि भाजपा राज में बेटियां सुरक्षित नहीं है। हरदोई भाजपा नगर महामंत्री आशीष शुक्ला उर्फ राजू अपनी पत्नी 21 वर्षीय बेटे और 7 साल की बेटी को बेसहारा छोड़ अपने मोहल्ले की बेटी समान मुंह बोली बहन को वो बहला फुला फुसलाकर भगाकर फरार हो गया है। तो 21 साल का बेटा है, 7 साल की बेटी है, पत्नी है, उसको छोड़कर फरार हो गए, 26 साल की लेटी लड़की को लेकर चले गए हैं, जिसके बाद से ये समाजवादी पार्टी BJP पर हमलावर है। इसमें लिखा गया है, ट्वीट इन्होंने किया, इसमें यह भी लिखा है कि देखना यह है कि योगी सरकार अपने चरित्रहीन भाजपा नेता को पार्टी से निष्कासित कर गिरफ्तार कराती है या आरोपी को माला पहनाकर महिमा मंडित करती है। तो गुजरात में आप जानते हैं कि बिल्किस बानो के जब रेप के दोषी बाहर आए थे तो माला पहनाया गया था, उसी का हवाला देते हुए समाजवादी पार्टी भारतीय जनता पार्टी पर हमलावर है। तो अब पार्टी के निष्कासन की जो बात उठ रही है कि जो ये आशीष शुक्ला है, सैतालीस साल का जो ये आदमी है, महामंत्री है, BJP नेता है, जो लड़की को लेकर फरार हो गया है, उसको पार्टी से निकाला गया है कि नहीं। बता दें कि इसको लेकर एक लेटर सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इसमें सौरभ मिश्र जो नीरज है, जिला अध्यक्ष है, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बाकायदा एक लेटर जारी करके जानकारी दी है कि आशीष शुक्ला को पार्टी से निष्कासित कर दिया गया है। जब से ये लेटर निकल कर सामने आया है तब से लगातार खबरें चलाई जा रही हैं कि पार्टी ने तो साफ-साफ कह दिया है कि आशीष शुक्ला से उनका कुछ लेना देना नहीं है, इसमें भारतीय जनता पार्टी की कोई गलती नहीं है और भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल पाक साफ बताई जा रही है। लेकिन सवाल इसी बात को लेकर उठ रहा है कि BJP में जो नेता शामिल हैं ऐसा काम करते हैं तो गोदी मीडिया सवाल क्यों नहीं करता है। अगर कोई और पार्टी हो तो आप जैसा कि जानते हैं कि कैसी खबरें चलाई जाए, पूरी की पूरी पार्टी को ही भ्रष्ट बता दिया जाता है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की बात आती है तो सिर्फ अगर एक्सपेल तक कर दिया जाए तो ये लोग बचाव पर उतर आते हैं। इसी तरीके से नुपुर शर्मा के केस में आप जानते हैं क्या हुआ, नवीन जिंदल के केस में आप जानते हैं क्या हुआ, और अब महामंत्री पर बात आई है तो ऐसे ही बचाव किया जा रहा है कि इसको निष्कासित कर दिया गया है। तो सवाल इस बात का बनता है कि निष्कासन करने के बाद BJP से सवाल बनता है या नहीं बनता है, इसके जवाब में आपका क्या कहना है? और ये जो पूरी खबर है, जो महामंत्री हैं जिन्होंने महान काम कर दिखाया है और संस्कारी पार्टी खुद को बताते हैं और सरकारी पार्टी के ये नेता हैं, इन पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।